बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं cross multiplication method के ज़रिए। सबसे पहले क्या करेंगे, इसको नाम देते हैं इक्वेशन नंबर वन का और इसको नाम देते हैं इक्वेशन नंबर टू का। इसके बाद क्या करेंगे, इधर x के कोएफिशिएंट में क्या है, वन है तो वन को यहाँ लिख देंगे, यहाँ टू है तो इनको यहाँ लिख देंगे, यहाँ टू है तो इसको यहाँ लिख देंगे, इधर वन है तो इसको यहाँ लिख देंगे, यहाँ माइनस इलेवन है तो इनको यहाँ लिख देंगे और माइनस टेन को यहाँ लिख देंगे। इसके बाद इस तमाम वैल्यू को दोबारा यहाँ लिख देंगे, वन, यहाँ टू, यहाँ टू, यहाँ वन, यहाँ माइनस इलेवन, यहाँ माइनस टेन। इसके बाद पहले वैल्यू को और लास्ट के दो वैल्यू को छोड़ेंगे, बाकी क्या करेंगे, cross multiplication करेंगे। ये इसके साथ मल्टीप्लाई होगा, ये इसके साथ, और ये इसके साथ, और ये इसके साथ, ये इसके साथ, और ये इसके साथ। इसको हम क्या नाम देंगे, x का, और इसको y का, और इसको वन का नाम देंगे। इसके बाद क्या करेंगे, इधर x लिख देंगे और नीचे क्या करेंगे, टू को माइनस टेन के साथ मल्टीप्लाई करेंगे, टू मल्टीप्लाई माइनस टेन। इसके बाद यहाँ माइनस साइन लिख देंगे, माइनस इलेवन को मल्टीप्लाई करेंगे वन के साथ। इसके बाद क्या करेंगे, यहाँ वाई लिख देंगे और नीचे माइनस इलेवन को मल्टीप्लाई करेंगे टू के साथ। इसके बाद यहाँ माइनस साइन लिख देंगे और वन को मल्टीप्लाई करेंगे माइनस टेन के साथ। इसके बाद यहाँ वन लिख देंगे और नीचे वन को वन के साथ मल्टीप्लाई करेंगे, दरमियान में माइनस साइन लिख देंगे और टू को टू के साथ मल्टीप्लाई करेंगे। इसके बाद क्या करेंगे, x को ऊपर लिख देंगे और नीचे इससे क्या जाएगा, माइनस ट्वेंटी आ जाएगा, यहाँ माइनस ट्वेंटी लिख देंगे, माइनस माइनस प्लस और इलेवन आ जाएगा, is equal to ऊपर वाई लिख देंगे, नीचे इनसे क्या आता है minus twenty two, minus twenty two यहाँ लिख देंगे, minus minus plus ten one ज़ा टेन, तो यहाँ टेन लिख देंगे।
इसके बाद ऊपर वन लिख देंगे, नीचे वन वन ज़ार वन वन यहाँ लिख देंगे, यहाँ माइनस टू टू ज़ार फोर, यहाँ फोर लिख देंगे। इसके बाद यहाँ एक्स लिख देंगे, इनसे क्या आता है माइनस नाइन, तो यहाँ माइनस नाइन लिख देंगे। यहाँ ऊपर वाई लिख देंगे, नीचे इनसे क्या आता है माइनस ट्वेल्व, तो यहाँ माइनस ट्वेल्व लिख देंगे। इज इक्वल टू ऊपर वन लिख देंगे, इनसे क्या आता है माइनस थ्री, तो यहाँ माइनस थ्री लिख देंगे। इसके बाद क्या करेंगे, एक्स एक्स नीचे माइनस नाइन लिख देंगे, is equal to one over three minus three को लिख देंगे। इधर वाई नीचे minus twelve is equal to one over minus three. इसके बाद क्या करेंगे, माइनस थ्री को एक के साथ मल्टीप्लाई करते तो क्या आता है माइनस थ्री एक्स आता है, इधर इनसे क्या आता है माइनस नाइन। इसके बाद दोनों साइड को माइनस थ्री पर डिवाइड करेंगे, इसको भी माइनस थ्री पर डिवाइड करेंगे और इनको भी। माइनस माइनस के साथ कैंसिल हो जाएगा और थ्री थ्री के साथ कैंसिल हो जाएगा। इधर माइनस माइनस कैंसिल हो जाएगा, थ्री वन ज़ा थ्री, थ्री थ्री ज़ा नाइन। एक्स की वैल्यू हमारे पास आ जाएगी थ्री। अब वाई की फाइंड करते हैं, इसके साथ मल्टीप्लाई कर तो क्या आता है माइनस थ्री वाई, इसके साथ मल्टीप्लाई कर ट्वेल्व को तो माइनस ट्वेल्व आता है। इसके बाद दोनों साइड को माइनस थ्री पर डिवाइड करेंगे, इनको भी माइनस थ्री पर डिवाइड करेंगे और इनको भी। माइनस माइनस कैंसिल हो जाएगा और थ्री थ्री के साथ ख़त्म हो जाएगा। यहाँ माइनस माइनस कैंसिल हो जाएगा, थ्री वन ज़ा थ्री, थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व, तो वाई की वैल्यू हमारे पास आ जाएगी फोर। वाई की वैल्यू आ गई फोर और एक्स की वैल्यू आ गई थ्री।